नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जया कौशिक। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं साउथ दिल्ली यानी दक्षिणी दिल्ली के एक पॉश इलाके ग्रेटर कैलाश पार्ट वन की, जहां एक जिम मालिक की सरेआम हत्या कर दी गई। नादिर शाह की गोली मारकर हत्या की गई है। जिम का जो मालिक था वो नादिर शाह उसका नाम था। दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने छह लोगों को इस मामले में हिरासत में लिए हैं। आपको ये तस्वीरें हम दिखा रहे हैं सीसीटीवी में जो कैद हुई थी, जिसमें हमलावर गोली चलाता हुआ साफ तौर पर देखा जा सकता है। आपको बता दें, पुलिस ने भारी मात्रा में हथियार भी बरामद किए हैं, लेकिन शूटर और मौके पर मौजूद एक अन्य आरोपी अभी भी फरार है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि जेल में बंद हाशिम बाबा इस हत्याकांड का मास्टरमाइंड है। शुरुआती जांच के बाद दिल्ली पुलिस को ये गैंग वॉर से जुड़ा हुआ मामला लग रहा है। सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए लॉरेंस बिश्नोई के करीबी रोहित गोदारा और गोल्डी बरार ने नादिर शाह की हत्या की जिम्मेदारी ली थी। और इस पर विस्तार से जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी मुकेश सिंह सेंगर।
देखिए, पुलिस सूत्रों के मुताबिक इस शूटआउट का जो मास्टरमाइंड है वो आ, हाशिम बाबा है। हाशिम बाबा उत्तरी पूर्वी दिल्ली का एक बड़ा गैंगस्टर है जो काफ़ी लंबे समय से तिहाड़ जेल के अंदर बंद है और फिलहाल लॉरेंस बिश्नोई और गोल्डी बराड़ के लिए काम कर रहा है। अब तक की जानकारी के मुताबिक कुल छः लोग पकड़े गए हैं और उनके पास भारी मात्रा में हथियार बरामद हुए हैं। जो लॉजिस्टिक का सामान मुहैया कराया गया था वो सामान बरामद हुआ है। इसके अलावा दो लोग ऐसे हैं जो कि शूटआउट के समय वहां पर मौजूद थे, जिसमें एक शूटर है जो लगातार गोलियां चला रहा है और उसके साथ में एक और लड़का था। ये लड़के भागे हुए हैं। इनको पकड़ने के लिए जो पुलिस की टीमें हैं वो लगातार दबिश दे रही हैं। ये जो छः लोग पकड़े हैं ये दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने पकड़े हैं। सबसे अहम बात यह है कि जब शूट आउट हुआ उस वक्त भी स्पेशल सेल के कुछ पुलिसकर्मी उस जिम के अंदर थे जिस जिम जिम मालिक को गोली मारी गई, क्योंकि जो जिम मालिक है आ, उसका कई पुलिसकर्मियों से, कई पुलिस के अधिकारियों से दोस्ताना था और उसके यहाँ अक्सर जो पुलिसकर्मी हैं वो अलग अलग यूनिट्स के पुलिसकर्मी, चाहे वो क्राइम ब्रांच के हों, स्पेशल सेल के हों या लोकल पुलिस के हों, उसके यहाँ हमेशा कोई ना कोई पुलिसकर्मी आते रहते थे। इसके साथ में ही उसकी जो दोस्ती थी वो दिल्ली के टॉप जो क्रिमिनल्स हैं, चाहे वो सट्टेबाज हों या दूसरे क्रिमिनल्स हों, उनसे भी उसकी दोस्ती थी। और ये भी कहा जाता है कि वो आ, कई लोगों के पैसे ब्याज पर लगवाता था आ, जो नादिर है, और इसी के चलते काफ़ी जो Local Gangs हैं उससे उसकी दुश्मनी हो गई थी, क्योंकि उसकी पुलिस वालों से भी दोस्ती थी और उस पर आरोप ये लगते थे कि वो पुलिस के लिए मुखबिरी करता है। तो Local Gang से भी उसकी दुश्मनी हो गई थी और साथ में जो गैंगस्टर देश से बाहर बैठे हैं उनका नाम भी सामने आ रहा है, क्योंकि जैसे ही उसकी हत्या हुई उसके बाद आज सुबह सोशल मीडिया पर एक पोस्ट आया जिसमें रोहित गोदारा और गोल्डी बराड़ ने इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ली। नादिर के पिता मूल रूप से अफगानिस्तान के रहने वाले थे, बहुत पहले भारत आए थे। यहाँ पर उन्होंने एक भारतीय महिला से शादी कर ली थी और ये भी जानकारी मिली है कि उसकी माँ एक बार एनडीपीएस यानी ड्रग्स के मामले में जेल गई थी। उसके बाद जो नादिर है जो नादिर है वो उसके बारे में कहा जाता है कि वो सट्टेबाजी के धंधे में आ गया, जिससे उसकी दोस्ती बहुत सारे अपराधियों से हो गई, पुलिस वालों से हो गई और वो पुलिस के लिए भी काम करता था और अपराधियों के साथ मिलकर भी रहता था। कई पुलिस वालों के पैसे ब्याज पर उसने लगवाए हैं, ये भी जानकारी मिली है। और जब ये घटना हुई उस वक्त भी कुछ पुलिसकर्मी सादा वर्दी में उसकी जिम के अंदर बैठे हुए थे और अगर आप फुटेज देखें तो फायरिंग के ठीक बाद ये पुलिसकर्मी अंदर से निकल के भागते हैं। हालांकि तब तक जो बदमाश थे वो निकलकर बाहर हो गए थे और यही पुलिसकर्मी इस नादिर को लेकर अस्पताल पहुंचे जहां पर उसको डेड डिक्लेयर कर दिया। तो घटना के बाद एक सोशल मीडिया पर पोस्ट वायरल हुआ। इस पोस्ट में जो रोहित गोदारा और जो लॉरेंस बिश्नोई का खास है गोल्डी बराड़, उसने हत्या की जिम्मेदारी ली और कहा कि जो नादिर है वो उसके खिलाफ काम कर रहा था, इसीलिए उन्होंने हत्या करवाई है। हालांकि उन्होंने पोस्ट में लिखा था कि हत्या जो समीर बाबा है उससे करवाई है, लेकिन पुलिस की जांच में साफ हुआ है कि हाशिम बाबा जो उत्तर पूर्वी दिल्ली का बड़ा गैंगस्टर है, जो फिलहाल तिहाड़ जेल में बंद है, उसके जरिए ये हत्या करवाई गई है। तो हो सकता है कि गलती से नाम समीर बाबा लिख लिख, लिख दिया हो गैंगस्टरों ने, लेकिन उसका असली नाम हाशिम बाबा है और हाशिम बाबा के छह बेहद करीबी लोग पकड़े गए हैं। उनके पास में भारी मात्रा में हथियार बरामद हुए हैं और दिल्ली पुलिस इस मामले में जो शूटर है, जिसने फायरिंग की है, पाँच से छः राउंड फायरिंग की है, उसकी तलाश कर रही है और उसके पास में एक लड़का खड़ा हुआ था जो उसका करीबी है, उसकी भी तलाश की जा रही है। तो कुल मिलाकर दिल्ली पुलिस ने मामले को सुलझा लिया है, लेकिन जो शूटर हैं वो फरार हैं और कुछ ही देर में या हो सकता है कि शाम तक दिल्ली पुलिस इस पूरे मामले में विस्तार से जानकारी दे।